Bollywood के तीनों Khan Salman Khan, Shahrukh Khan और आमिर खान के साथ काम करने का हर एक्ट्रेस का सपना होता है, लेकिन आज हम आपको उन एक्ट्रेस के बारे में बताने जा रहे हैं जो इन स्टार्स के साथ काम करने के बावजूद भी फ्लॉप हो गईं। फ्लॉप हुई एक्ट्रेस में सबसे पहला नाम स्नेहा उलाल का है। स्नेहा उलाल ने Salman की film Lucky no time for love से बॉलीवुड में कदम रखा, लेकिन उसके बाद स्नेहा उलाल ने कुछ ही बॉलीवुड की फिल्में की, फिर उसके बाद वो बॉलीवुड से गायब हो गईं। बलूचा डिसूजा। बलूचा डिसूजा ने बॉलीवुड सुपरस्टार किंग खान यानी कि Shahrukh Khan की फिल्म फैन में Shahrukh Khan की पत्नी का किरदार निभाया। शाहरुख के साथ काम करने के बाद भी उनको बॉलीवुड में कुछ खास पहचान नहीं मिल पाई। Zarin Khan. Zarin Khan ने Salman Khan की फिल्म वीर के जरिए बॉलीवुड में कदम रखा। बॉक्स ऑफिस पर जो हाल वीर की हुई वही हाल बॉलीवुड में Zarin Khan की हो गई और दोनों ही कुछ समय के बाद फ्लॉप हो गई। गायत्री जोशी। बॉलीवुड के सुपरस्टार Shahrukh Khan की फिल्म स्वदेश में नजर आने वाली गायत्री जोशी तो आप लोगों को याद ही होंगी। बॉलीवुड में गायत्री की ये पहली फिल्म थी। इस मूवी में लीड रोल निभाने के बाद गायत्री जोशी को बॉलीवुड की ज़्यादा फिल्में नहीं मिल पाईं और वो बॉलीवुड से गायब हो गईं। Salman Khan की फिल्म जय हो और रेस 3 में नजर आने वाली Daisy Shah बॉलीवुड में कुछ अच्छा कमाल नहीं कर पाईं। Daisy Shah अभी भी बॉलीवुड में किसी बड़े और अच्छे प्रोजेक्ट की तलाश में है। ग्रेसी सिंह। आमिर खान की सबसे ज़्यादा चर्चा में रहने वाली फिल्म लगान के जरिए एक्ट्रेस ग्रेसी सिंह ने बहुत ज़्यादा नाम कमाया। आपको बताते चलें कि लगान भले ही उनकी डेब्यू फिल्म नहीं रही, लेकिन उनकी ये बॉलीवुड की पहली और बड़ी फिल्म थी। ये एक्ट्रेस भी बॉलीवुड में कुछ अच्छा कमाल नहीं कर पाई। तो बॉलीवुड के इन बड़े बड़े स्टार्स के साथ काम करने के बावजूद भी ये एक्ट्रेस आज गुमनाम की ज़िंदगी जी रही हैं। फिलहाल इस बारे में आप लोग की क्या राय है, कमेंट सेक्शन में आप हमें ज़रूर बताएं।